सत्रह आदमियों ने गैंगरेप किया है। महिला शादीशुदा है, बच्चों की माँ है।
देखिए, इस तरह की घटनाएं जो हैं माने इधर कुछ वर्षों में बढ़ी हैं और उसका एक बड़ा कारण है कि हमारा हमारी जो संस्कृति है, अब देखिए जो आदिवासी इलाका है उस इलाका में कभी कोई कल्पना नहीं कर सकता था कि किसी औरत का किसी लड़की के साथ जो है बलात्कार होगा। बलात्कार जो है आदिवासी संस्कृति में कभी रहा ही नहीं, लेकिन जब से ये आधुनिकीकरण के नाम पर, आधुनिक समाज बनाने के नाम पर ये जो उपभोक्तावादी संस्कृति का चलन शुरू हुआ, उसने औरतों को एक उपभोग का वस्तु बना करके वो पेश किया। सिनेमा में आइटम डांस हो, विज्ञापन हो, या मोबाइल फोन में माने प्रोन वाला तस्वीर हो, इन स, ये सब मिलजुल करके माने बलात्कार की मानसिकता को तैयार करते हैं। और ये सिर्फ आदिवासी इलाका में जाना, इसका मतलब समझिए कि ये माने समाज के अंतिम हिस्से तक चला गया और देश में कई इलाके ऐसे हैं जहां इस तरह की घटनाएं हो रही हैं। तो जब तक इन सब चीजों पर जो बलात्कार की मानसिकता को तैयार करता है उसको आप रखते हुए आप कैसे कर सकते हैं? अब दिल्ली में निर्भया वाला केस हुआ, उस पर जो है कमीशन बना, जुडिशियल कमीशन बना, उसके बाद जो है औरतों को बचाने के लिए इस तरह के ये से कानून को और सख्त किया गया, फांसी तक की सजा का प्रावधान किया गया। लेकिन उस समय भी हमने कहा था राज्यसभा में कि देखिए, आपको सजा बढ़ा देने से मामला रुक जाएगा, ये गलतफहमी में नहीं रहना चाहिए। जब तक वो परिस्थितियां रहेंगी जो बलात्कार की ओर उकसाती हैं लोगों को, तब तक बलात्कार को आप रोक नहीं सकते हैं। और आज भी मेरा कहना वही है।
हर्बल प्रोटेस्ट।